हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पायल और आपका स्वागत है मेरे चैनल masala zaika में। SUBSCRIBE करें masala zaika को और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आज हम बनाएंगे Homemade Chilli Flakes की रेसिपी। आज के मेरे इस वीडियो में आप देखेंगे कि घर पे हम कैसे बाजार जैसे chilli flakes बनाकर रेडी कर सकते हैं और उसको पास्ता, पिज्ज़ा, पकोड़े या फिर कोई भी रेसिपी पे डालकर यूज़ कर सकते हैं। तो फिर चलिए आज के इस Homemade Chilli Flakes की रेसिपी को हम शुरू करते हैं। तो Homemade Chilli Flakes बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए सूखे लाल मिर्च। तो हमने यहाँ पर ऐसे बड़े वाले सूखे लाल मिर्च ले लिया है, इससे chilli flakes बहुत ही बढ़िया बनते हैं। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप छोटे वाले लाल मिर्च से भी इनको बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो लाल मिर्च है उनमें से उनके डंठल को अलग करके लाल मिर्च को साफ करके रख देंगे। तो एक एक करके हम सारे लाल मिर्च में से उनके डंठल को अलग कर देंगे। तो हमने यहाँ पर सारे लाल मिर्च में से उनके डंठल को अलग कर दिया है और अभी हम बाजार जैसा chilli flakes बनाने के लिए इनके बीज को निकालकर अलग से रख देंगे। तो अभी हम कैंची से लाल मिर्च के पीछे के हिस्से को ऐसे काट देंगे और उनको बीच में से ऐसे काट कर उनके अंदर से बीज को निकाल कर अलग से रख देंगे। इनको हम बाद में यूज करेंगे। अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है तो आप बीज को निकाले बिना भी इन chilli flakes को बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको बाजार जैसा टेक्सचर चाहिए तो आप इनमें से बीज को जरूर निकालें। तो आप एक एक करके सारे लाल मिर्च में से ऐसे करके बीज को निकाल लें। आप जितना बीज निकाल सकते हैं उतना निकालें, या फिर आप चाहे तो लाल मिर्च को ऐसे बीज में से तोड़कर भी इसको ऐसे प्रेस करेंगे तो इनके अंदर से बीज निकलकर अलग हो जाएंगे। तो आपको जो भी प्रोसेस सही लगे या फिर आसान लगे आप उस प्रोसेस में उनके बीज को निकाल लें। तो यहाँ पर हमने सारे लाल मिर्च में से बीज को निकाल कर अलग कर लिया है और जो बचे हुए लाल मिर्च है इनको अभी हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। तो हमने यहाँ पर गैस ऑन करके एक पैन को चढ़ा लिया है और पैन को अभी हमने गरम कर लिया है और अभी हम गैस का फ्लेम मीडियम पे कर देंगे और इनमें सारे लाल मिर्चों को डालकर मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए ड्राई रोस्ट कर लेंगे, जब तक कि जो लाल मिर्च है उनका जो कलर है वो डार्क ना हो जाए और उनमें से एक अच्छी खुशबू ना निकल के आ जाए।
तो अभी हमें लाल मिर्च को ड्राई रोस्ट किए हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इन लाल मिर्चों को एक प्लेट में निकालकर हल्का सा ठंडा कर लेंगे। तो लाल मिर्च हमारे हल्के से ठंडे हो चुके हैं और अभी हम एक मिक्सिंग जार लेंगे और उसमें इन सारे लाल मिर्चों को डाल देंगे और इसे अभी हमें मिक्सी में थोड़ा सा क्रश कर लेना है। हम एक सेकंड के लिए मिक्सी को ऑन करेंगे और फिर ऑफ करके चेक कर लेंगे कि ये थोड़ा सा क्रश हुआ है कि नहीं। ऐसे करके हम एक दो बार एक सेकंड के लिए मिक्सी को ऑन ऑफ करेंगे और चेक करते रहेंगे तो हमारा जो chilli flakes है वो परफेक्ट क्रश होके रेडी हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं जो हमारा chilli flakes है वो परफेक्ट क्रश होके रेडी हो चुका है और इसमें अभी हम लाल मिर्च के बीज को भी ऐड कर देंगे जिनको हमने अलग करके रखा था और इन्हें मिक्स करने के बाद बाजार जैसा chilli flakes घर पे ही बनकर रेडी है। आप इस chilli flakes को कोई भी इटालियन डिश, पकौड़े या फिर करी में डालकर यूज कर सकते हैं। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और इसके पिक्चर्स हमें Instagram आईडी पे ज़रूर SHARE करें। और अगर आज की ये chilli flakes की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक के बटन क्लिक करें, मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें और COMMENT करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इस रेसिपी को आपके फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर SHARE करें। तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।